हेलो गाइज, मैं हूं chandanmaurya और आप देख रहे हो knowledge folk. सो गाइज, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने ब्लॉग में टेंप्लेट को कस्टमाइज कैसे कर सकते हो। जैसे कि आप सभी जानते हो कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा कि आप अपने ब्लॉग में टेंप्लेट को इंस्टॉल कैसे कर सकते हो, और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप अपने ब्लॉग में उस टेंप्लेट को कस्टमाइज कैसे कर सकते हो। अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा जिसमें मैंने बताया कि टेंप्लेट कहाँ से डाउनलोड करना है और उसको अपने ब्लॉग में इंस्टॉल कैसे करना है, तो ऊपर आई बटन में आपको जो वीडियो दिख रही है उस पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हो। सो गाइज, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि उसी टेंप्लेट को हम कस्टमाइज कैसे कर सकते हैं। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो थोड़ा देर का हो सकता है, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी खास होने वाला है ब्लॉगर्स के लिए। सो गाइज, वीडियो लास्ट तक देखिएगा और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पे ये फॉलो कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है chandanmaurya 14, आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। सो गाइज, चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट।
सो गाइज, चलिए आज हम लोग सीख लेते हैं कि टेंप्लेट को ब्लॉग में कस्टमाइज कैसे करते हैं। जिस टेंप्लेट को मैं कस्टमाइज करने जा रहा हूँ उसी टेंप्लेट को आप अपने ब्लॉग में लगाना चाहते हो, इंस्टॉल करना चाहते हो तो, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके उसको अपने ब्लॉग में इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप नहीं जानते हो कि उसको इंस्टॉल कैसे करना है तो ऊपर आपको आई बटन में वीडियो दिख रही होगी, उस पर क्लिक करके आप ब्लॉग को इंस्टॉल कर सकते हो वीडियो देखकर। सो गाइस, चलिए आज सीख लेते हैं कि आप अपने ब्लॉग में टेंप्लेट को कस्टमाइज कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको आना होगा अपने ब्लॉगर में, जहाँ जहाँ पे आपने वेबसाइट बनाई है। सो मैं आ जाता हूँ अपने ब्लॉगर को यहाँ से ओपन करूँगा तो आप देख सकते हो ये मेरा वेबसाइट है जिसे मैंने बनाया था। अब इसमें अभी मैं इसका टेंप्लेट दिखा देता हूँ, ये कुछ इस प्रकार से दिखता है, देख सकते हो आप, यह टेंप्लेट कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। अगर आप इसी टेंप्लेट को अपने ब्लॉग में भी लगाना चाहते हो तो इस टेंप्लेट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके इसे आप अपने ब्लॉग में लगा सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। और इसको कैसे कस्टमाइज करना है चलिए आज हम लोग सीख लेते हैं। सो गाइज, तो आप देख सकते हो यहाँ लिखा हुआ है फीचर्स मल्टी, यहाँ देख सकते हो मल्टी ड्रॉप डाउन लिखा हुआ है वगैरह वगैरह। ये जो एक्स्ट्रा में फीचर्स है ना, इसके जगह हम अपना लेबल कैसे लगा सकते हैं। जैसे नीचे आप देखो मेरा लेबल है, नीचे आपको मेरा लेबल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे ये देखो corona, country and world knowledge, motivational story और टेक्नोलॉजी, ये मेरे लेबल है, ये सब मेरा लेबल है। और इसी लेबल को मैं ये जो देख रहे हो फीचर्स मल्टी ड्रॉप डाउन यहाँ पे लगाना चाहता हूँ तो कैसे लगाऊंगा, सो अभी मैं आपको बता देता हूँ। तो क्या करना है, पहले सबसे पहले आपको आना है और जिस लेबल को आप वहाँ पे लगाना चाहते हो उस पर आप एक बार क्लिक कर दीजिए। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया और इस पर क्लिक करने के बाद जितने भी कोरोना से रिलेटेड मैंने पोस्ट लिखे हैं नीचे आ जाएगा। सो, आपको क्या करना है, ऊपर जो आपको जो यूआरएल दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे सर्च बार में इसको आपको कर लेना है कॉपी। ठीक है गाइज, इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। आपको आ जाना है अपने लेआउट में, जैसे कि मैं यहाँ पे अपने लेआउट में आ चुका हूँ और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा मेन मेनू। सो गाइज यहाँ देख सकते हो टॉप नेविगेशन मेनू और यहाँ एडिट का बटन दिख रहा है आपको, तो इस एडिट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप एडिट के बटन पे क्लिक करते हो आपके सामने जितने भी यहाँ पे आप देख रहे थे ना वो features, multi drop down, drop down one, drop down two, drop down three वगैरह सब यहाँ आपको दिख रहा है। जिसको आप एडिट करना चाहते हो यहाँ से एडिट कर सकते हो, डिलीट करना चाहते हो डिलीट कर सकते हो, या फिर कोई दूसरा लेवल बनाना चाहते हो तो यहाँ पे न्यू साइड जो भी लेवल का नाम होगा यहाँ डालोगे और उसका यूआरएल यहाँ पे डालोगे, दूसरा बन जाएगा। सो गाइज आपको क्या करना है, अगर आप पूरे फीचर्स रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन आपको डिलीट करना है तो आप इसे डिलीट भी कर सकते हो। अगर गाइज इसमें से आप सभी रखना चाहते हो तो रख सकते हो, या फिर आप डिलीट करना चाहते हो तो कर भी सकते हो। जैसे मैं यहाँ से drop down three, drop down two और ड्रॉप डाउन वन को डिलीट करूँगा, इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि मेरे वेबसाइट के लिए ज़रूरत है, ज़रूरी है, तो आप इसे डिलीट नहीं कीजिए। ठीक है गाइज, मैं इसको यहाँ से डिलीट किया और इसको भी डिलीट करूँगा। मेरे पास लेवल चार ही है तो मैं चार ही रखूँगा। अभी यहाँ से एक और डिलीट मैं करूँगा। अब देख सकते हैं यहाँ पाँच है और अब चार बच गया है। तो मैं इसको चेंज करके दिखा रहा हूँ, इसको चेंज कैसे करना है। तो यहाँ आप देखो एडिट का बटन दिख रहा है, डिलीट के बगल में आपको एडिट का बटन दिखेगा। इस एडिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप एडिट के बटन पे क्लिक करते हो यहाँ आपको दिख जाएगा फीचर्स। यहाँ पे आप अपने लेबल का नाम डाल दीजिए। जैसे मेरा लेबल था कोरोना, तो मैंने यहाँ कोरोना डाला और जो यूआरएल हमने वहाँ पे कॉपी करा था इसको यहाँ पे करना है पेस्ट। मैंने यहाँ पे यूआरएल को पेस्ट कर दिया है। पेस्ट करने के बाद ये जो सेव का बटन आपको बगल में दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ देख सकते हो ये कोरोना यहाँ आ चुका है, यहाँ फीचर्स का बटन हट चुका है, कोरोना आ चुका है और यहाँ नीचे सेव का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो ये सेव हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं अपने ब्लॉगर पे आके वो आया, जो फीचर्स मैंने ऐड करा वो आया या नहीं। तो क्या करना है, यहाँ पे आना है आपको और एक बार रिफ्रेश कर लेना है। जो फीचर्स देख रहे हो यह चेंज हो जाएगा और जो जिसे मैंने डिलीट किया था multi drop down, multi drop down one two three four सब हट जाएंगे और जितने मैंने रखे थे सब यहाँ पे आएगा। जैसे मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार।
सो गाइस रिफ्रेश हो रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे कोरोना का ऑप्शन आ चुका है जिसे मैंने वहाँ डाला था। और यहाँ और सब जितने भी फालतू के यहाँ पे फीचर्स दिख रहे थे, लेबल दिख रहे थे, उसे मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया है और मैंने चार ही रखा था तो यहाँ पे चार दिख रहा है। जैसे कोरोना ऐड किया तो कोरोना आ गया, उसी तरह से आपको मल्टी ड्रॉप डाउन को हटाकर अपना दूसरा लेबल यहाँ पे डालना है। सो गाइज जैसे मैंने यहाँ कोरोना डाला, इस पर अगर कोई क्लिक करता है तो आपने कोरोना से रिलेटेड जितने भी पोस्ट डाले हैं अपने वेबसाइट पे वो सब यहाँ खुलकर आ जाएगा। ठीक है गाइस, सबसे पहले जिस लेबल को यहाँ पे लगाना चाहते हो मल्टी ड्रॉप डाउन के जगह पे, वहाँ पे आ जाना है उस लेबल पे। जैसे मैं यहाँ कंट्री एंड वर्ल्ड नॉलेज को डालना चाहता हूँ तो इस पर मैं क्लिक करूँगा इसका यूआरएल कॉपी करने के लिए। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, इसका यूआरएल हम मुझे यहाँ पे दिख जाएगा। और जैसा कि देख सकते हो यहाँ यूआरएल उसका आ चुका है और इसको मैं कॉपी करूँगा, कंट्रोल ए दबाऊंगा, सेलेक्ट हो जाएगा और मैं राइट क्लिक करके इसे कॉपी कर लूँगा। जैसे कॉपी करने के बाद फिर आपको आना है अपने लेआउट में। लेआउट में आने के बाद आपको टॉप नेविगेशन के एडिट बटन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे आना है, जो मल्टी ड्रॉप डाउन दिख रहा है यहाँ पे आपको एडिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसको यहाँ से डिलीट करना है और जो यहाँ पे आपको दिख रहा था, ये जो लेबल दिख रहा था आपको, मैं एक बार फिर से आपको दिखा दूँ इसको। इस सो गाइस इस लेबल को, जिस लेबल का नाम है, इस लेबल का नाम को यहाँ से कॉपी करना है और आपको आ जाना है टॉप नेविगेशन के एडिट बटन पे। एडिट बटन पे आने के बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद आपको आना है यहाँ से इसको मिनिमाइज किया और उसका यूआरएल कॉपी करना है आपको, तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे उसका यूआरएल यहाँ पे आपको दिख जाएगा और इस पर आना है आपको और कंट्रोल ए दबाकर कॉपी इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ राइट क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना है। जैसे आप कॉपी करते हो आपको फिर से आ जाना है अपने टॉप नेविगेशन के मेनू के एडिट सेक्शन में और यहाँ पे आपको जो हमने डाला था उसका लेबल, इसके नीचे हैशटैग के जगह मुझे डालना है उसका यूआरएल। तो यूआरएल को मैं यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। जैसे देख सकते हो उसका यूआरएल यहाँ पेस्ट हो चुका है। इस पर सेव वाले बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ देख सकते हो आप आ चुका है country and world knowledge. So guys इस पर मैं फिर से सेव वाले बटन पे क्लिक करूँगा और ये हो जाएगा सेव। और फिर से मैं रिफ्रेश करके देखता हूँ मेरे वेबसाइट में यहाँ पे मल्टी ड्रॉप डाउन की जगह कंट्री एंड वर्ल्ड नॉलेज आया या नहीं। सो मैं इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ। जैसे मैंने रिफ्रेश किया आप देख सकते हो कंट्री एंड वर्ल्ड नॉलेज यहाँ पे आ चुका है। कोरोना भी यहाँ आ दिख रहा है आपको। और यहाँ पे आप एरर पेज देख रहे हो, ये एरर पेज और एसईओ सर्विस आप इसे भी यहाँ से हटा सकते हो। बहुत आसानी आसान है। जैसे मैंने पिछले वाले लेवल को चेंज किया उसी तरह से इस लेवल को भी चेंज कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो गाइज मैंने यहाँ पे सब लेवल को चेंज कर लिया है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे लेवल दिख रहे थे, अब वो नहीं दिख रहा है। यहाँ पे मेरा मेरा जो लेबल था अब आपको यहाँ दिख रहा है, जैसे corona, country and world knowledge, motivational studio, technology, वो आपको ऊपर लेबल दिख रहा है हेडर में, उस लेबल पे क्लिक करोगे जो भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मैंने पोस्ट यहाँ पे पब्लिश किए होंगे सब आपको नीचे दिख जाएगा। और मोटिवेशनल स्टोरी जितना भी होगा इस पर क्लिक करोगे आपको मोटिवेशनल स्टोरी दिख जाएगा। और नॉलेज जितना भी होगा कंट्री एंड वर्ल्ड से रिलेटेड आपको दिख जाएगा इस पर क्लिक करने के बाद। और कोरोना से रिलेटेड जितने भी नॉलेज होंगे मेरे वेबसाइट पे, इस पर जैसे भी आप क्लिक करोगे आपको सब दिख जाएगा। इस तरह से तो आप अपने हेडर के जो भी मेन मेनू है उसको चेंज कर सकते हो। अब गाइज अब बात आती है कि आप यहाँ पे जो फेसबुक है, रैंडम पोस्ट है, रिसेंट कमेंट और पॉपुलर पोस्ट और एक कैटेगरी आपको दिख रहा है। अब अगर आप इसमें से किसी एक को हटाना चाहते हो या फिर सबको हटाना चाहते हो, सबको तो नहीं हटाना चाहिए, लेकिन यहाँ से आप फेसबुक को हटा सकते हो, ठीक है। या फिर जैसे आप फेसबुक हटाना चाहते हो तो क्या करना है आपको, फिर से ब्लॉगर के लेआउट में आना है। यहाँ पे ये जो रिमूव का बटन दिख रहे हो आप, इस पर आप क्लिक कर दोगे रिमूव वाले बटन पे, तो ये यहाँ, यहाँ से ओके करोगे और यहाँ से आप देख सकते हो फेसबुक का ऑप्शन हट चुका है। ईमेल का ऑप्शन रहने दो, जो भी कोई आपका व्यूअर्स का आपको कांटेक्ट करना चाहे, आपको जो मेल करना चाहे, वो आपके ईमेल के माध्यम से आपको यहाँ पे अपना जो भी मैसेज हो आपके पास सेंड कर सकता है। और यहाँ से आप इसको हटा सकते हो, जो एडिट पे फिर आप क्लिक करोगे और यहाँ से आप आओगे रिमूव के बटन पे आप क्लिक कर दोगे तो ये हट जाएगा। अगर हटा, हटाना चाहते हो तो हटा सकते हो, नहीं तो रहने दो इसको। कोई अगर आप कोई भी नए गैजेट को यहाँ लाना चाहते हो तो ऐड गैजेट पे आप क्लिक करोगे और यहाँ से आप कोई भी गैजेट सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ एडसेंस है, एडसेंस का अप्रूवल मिलने के बाद आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो। Featured post, blog, search, H T M L, JavaScript और बहुत कुछ है यहाँ पे। कॉन्टैक्ट फॉर्म, फॉर्म है, विकीपीडिया है, विकीपीडिया का ऑप्शन भी अपनी वेबसाइट पे ला सकते हो। जो आपकी वेबसाइट पे यहाँ की एक विकीपीडिया का कोई भी नॉलेज सर्च कर सकता है इसको लाने के बाद।